देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने यहाँ पे ये कपड़ा ले लिया है। ये मैंने यहाँ पे येलो कलर में कपड़ा लिया है और ये हमारा कुछ रानी कलर है, चंदेरी फैब्रिक है। तो ड्रेस बनाने के लिए चलिए आज का मेजरमेंट देख लेते हैं। यहाँ पे दो पीस लिया है फ्रेंड्स मैंने। इसकी देखिए यहाँ पे लंबाई तीन इंच की लिया हमने, सॉरी चौड़ाई हमने यहाँ पे तीन इंच की ली है और लंबाई देखते हैं यहाँ पे, ये देखिए हमारी लगभग पैंतालीस इंच की है और लंबाई इसकी भी हमारी कपड़े की भी पैंतालीस इंच है। दोनों बराबर फैब्रिक कट किए हैं। इसकी लंबाई देखिए हमने यहाँ पे छः इंच की ली है। तो ये जितना भी है इसका डबल हमने ये वाला फैब्रिक ले लिया है। तो सबसे पहले हमें देखिए यहाँ से किनारी को इस तरीके से लॉक करना है फ्रेंड्स। इस तरीके से हमें आधा इंच का मार्जिन अंदर मोड़ लेना है और सिंपली इस पर सीधे सीधे सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सीधे सीधे सिलाई लगा ली है। बिल्कुल अस्तर हमने नहीं लगाया क्योंकि कपड़ा हमारा काफ़ी है मोटा है, इस पर अस्तर की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें। इसी तरीके से हम ये येलो कलर के कपड़े की भी किनारी स्टिच कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस पर भी सिलाई लगा ली है, ये देखिए। और अगर आप लॉक करना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, क्योंकि देखिए हमारी किनारी पे नहीं, कपड़े की जो किनारी आती है ना वो आ रही है। इसको आप सिंपली इस तरीके से एक बार स्टिच कर दीजिए और इसकी किनारी ऐसे ही लॉक हो जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे किनारी को भी लॉक कर दिया। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने एक बार बस सिंपली कपड़ा मोड़ के इस तरीके से सिलाई लगा ली है। डबल फोल्ड करके इस तरीके से मोड़ने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारी कपड़े की किनारी तो यहाँ से ही अच्छे से लॉक ही होती है। तो दोनों कपड़ों की हमने यहाँ पे किनारी देखिए लॉक कर ली है। अब हमें सिंपली यहाँ पे देखिए प्लीट्स लगानी है। ड्रेस है जो हमारी, प्लीट्स लगाने से पहले ये देखिए इस तरीके की मैं लेस यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास कोई दूसरी लेस है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। जो आपके पास हो आप वही सामान यूज़ कीजिए, ज़रूरी नहीं है परेशान होने के लिए। तो देखिए हमें ये लेस यहाँ पे इस तरीके से अटैच कर देनी है। देखिए हमें सीधे सीधे जहाँ से हमने सिलाई लगा रखी है ना वहाँ तक हमें लेस को रखना है। ये जो नीचे हमने सिलाई लगाई है ना कपड़े को फोल्ड करके, यहाँ हमें इस किनारे को रखना है और इसे स्टिच कर देना है।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस वाले कपड़े पे भी लेस लगा ली है और दोनों ही कपड़ों पे हमने यहाँ पे लेस लगा ली है। अब हमें सबसे पहले देखिए यहाँ पे फ्रिल लगानी है। फ्रिल देखिए हम इस तरीके से लगाएंगे, दोनों हाथों से पकड़ते हुए ऐसे करके। यहाँ हमें बराबर बराबर इस तरीके से फ्रिल लगानी है। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से आप फ्रिल लगाएंगे, बहुत ही सुंदर हमारी ड्रेस का लुक आएगा। जब भी आप फ्रिल लगाएं ना फ्रेंड्स, दोनों हाथों से इस तरीके से पकड़ते हुए लगाएं, जिससे कि हमारी प्लीट्स बिल्कुल बराबर बराबर लगे, छोटी बड़ी ना हो पाए। तो अगर फ्रिल्स बड़ी ना बराबर बराबर लगी होती है तो बहुत ही अच्छा ड्रेस का हमारा जो घेरा बन के आता है ना फ्रेंड्स, बहुत अच्छा आ जाता है। साइज़ आप कोई सा भी बनाएं कान्हा जी का, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी तरीके से फ्रिल हम लगाते हैं, तो चलिए लगा लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे फ्रिल लगा ली है। इसी तरीके से हम इस पट्टी पे भी फ्रिल लगा लेंगे। कपड़ा हमारा बिल्कुल बराबर है तो फ्रिल भी हमें बिल्कुल इसी तरीके से लगानी है। ये देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे फ्रिल लगा लेनी है। और हमारा कमर का हिस्सा हमें इतना ऐसे फ्रिल लगानी है जिससे कि दोनों हमारे कमर के जो हिस्से हैं इस दोनों कपड़ों के वो बराबर बराबर आ जाए। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये पीले वाले कपड़े पे भी इस पर फ्रिल लगा ली है। मैं आपको उसके कमर का हिस्सा नाप के दिखा देती हूँ। ये देखिए हमारे यहाँ पे इसका जो लगभग कमर आई है, ये देखिए साढ़े छः इंच आई है, लगभग साढ़े छः इंच से एक इंच एक पॉइंट ज़्यादा है, तो हमारा साढ़े छः इंच है। ये लगभग हमें साढ़े छः इंच तक ही कमर चाहिए। और ये भी मैंने देखिए यहाँ पे तैयार कर लिया फ्रिल। अब हमें सिंपली इन दोनों को इस तरीके से बराबर बराबर पकड़ के ना इस पर स्टिच कर देना, जिससे कि हमारे ये दोनों पॉइंट दोनों पार्ट ऐसे जुड़ जाएंगे और बहुत ही सुंदर इसका ड्रेस का लुक आने वाला है फ्रेंड्स। तो देखिए हमने जहाँ तक ये जो सिलाई लगा रखी है ना फ्रेंड्स, हमारी फ्रिल की जो हमने सिलाई लगाई है वहाँ से हमें यहाँ पे स्टिच कर देना है इसे। देखिए इस तरीके से दोनों को बराबर लेना है, बराबर पकड़ते हुए इस तरीके से हमें यहाँ पे स्टिच कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पे ड्रेस का बेस बन के तैयार हो गया और देखिए काफ़ी हैवी ड्रेस बनेगी हमारी। अब हमें इसका नेफा बनाना है। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ये कपड़ा ले लिया, येलो कलर का ही ले लिया मैंने, और ये मैंने चार इंच का चौड़ाई ली है। कमर का हिस्सा जो हमें रखना होता है, जितनी भी हमारी कमर है उसमें एक डेढ़ इंच आप एक्स्ट्रा रख लीजिए। और इस तरीके से देखिए हमें हल्का से अंदर फोल्ड कर लेंगे, इसको यहाँ से पहले स्टिच कर देंगे।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे स्टिच कर लिया। अब हमें सिंपली इसको मोड़ लेना है। बहुत ज़्यादा पतला कपड़ा नहीं लेंगे हम, जिससे कि ऐसा ना हो कि हमारा नेफा बनाने में ज़्यादा दिक्कत हो जाए। इस तरीके से आप रख लीजिए और रखने के बाद देखिए ये इस तरीके से मुड़ के आएगा। जैसे अगर हम डबल फ्रिल लगा रहे हैं ना तो फ्रेंड्स थोड़ी पट्टी हमारी नेफे की हमें चौड़ी ही रखनी है। और अगर बिगनर्स अगर ये ड्रेस बनाएंगे तो उनको ज़्यादा अगर पतली पट्टी लेंगे तो प्रॉब्लम हो सकती है नेफा बनाने में, इसलिए थोड़ी सी जो पट्टी है उसे चौड़ी ही रखेंगे। ये देखिए हमने यहाँ से किनारे को लॉक कर दिया पहले, और लॉक करने के बाद यहाँ पे इस तरीके से हमें सीधे सीधे सिलाई लगानी है। जहाँ से हमने ये दोनों अटैच किए थे ना, वो सिलाई पे दोबारा सिलाई कर देनी है। हमने देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सिलाई लगा दी है। जो आपको हल्का हल्का सा ये धागे वागे दिखाई दे रहे हैं ना, इसको हमें ऐसे सिंपली कट कर देना है, क्योंकि हमने यहाँ पे आज अस्तर नहीं लगाया है और लेकिन कपड़ा भी काफ़ी हैवी है तो बिना अस्तर के ही बनाएंगे हम, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ से ही लॉक हो जाएगा तो धागे वागे बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने इस तरीके से धागों को कट कर दिया है। ये देखिए फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे दोनों पीसेस जुड़ गए हैं और हमने नेफे की पट्टी भी लगा ली है। अब इस तरीके से हमें इसे आगे लाना पट्टी को मोड़ के, और इसके बीच में हम यहाँ पे डोरी लगा देंगे। डोरी लगा के हमारी जो ड्रेस की फिटिंग आती है फ्रेंड्स बहुत अच्छी आती है। अब हमने जहाँ से नेफे की जो सिलाई लगाई थी ना पट्टी की, वहीं से हमें देखिए इस तरीके से डोरी रखते हुए नेफा बना देना अपनी ड्रेस का कान्हा जी की। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करके हमें सिंपली सीधे सीधे सिलाई लगा देनी है। तो देखिए हमारे ड्रेस का घेरा ये लगभग बन के तैयार हो गया। देखिए बहुत ही खूबसूरत इसका लुक आ रहा है। अब इसकी चोली बनाने के लिए देखिए मैं यहाँ पे पट्टी ले रही हूँ। ये हमारी पंद्रह इंच का मैंने लंबा कपड़ा ले लिया है और देखिए साढ़े तीन इंच का चौड़ा मैंने यहाँ पे कपड़ा लिया है। अब इसको हमें उल्टा करना है फ्रेंड्स, पहले सीधी साइड जो होगी हमारी अंदर रहेगी और इतना करने के बाद हमें यहाँ पे देखिए एक पैर की यहाँ पे सिलाई लगा देंगे सीधे सीधे बिल्कुल। अब हमें देखिए इसे इस तरीके से पलट लेना है पट्टी को, जिससे कि हमारे धागे वागे होंगे ना फ्रेंड्स वो अंदर हो जाएंगे और हमारी जो चोली की पट्टी बनेगी बहुत ही फिनिशिंग से आ जाएगी। ये देखिए हमने यहाँ पे पट्टी को बिल्कुल पलट लिया है और ये पट्टी हमारी इस तरीके से कुछ आ जाएगी। लगभग एक इंच का हमारे यहाँ पे पट्टी का कपड़ा बन जाएगा। और ये देखिए मैं इसमें एक लेयर जहाँ से हमने सिलाई लगाई थी ना फ्रेंड्स, वहाँ पे मैं इस तरीके से लेस को रखूँगी। थोड़ी सी लेस हमारी पट्टी से निकल के आएगी तो हमारी जो लगभग ये जो चोली की चौड़ाई है बहुत अच्छे से आ जाएगी। इस तरीके से हमें पट्टी पे इस तरीके से लेस लगा देनी है बस। तो देखिए हमारी ये चोली की पट्टी तैयार हो गई है। अब हमें इसे आधा फोल्ड करना है बिल्कुल सेंटर से और करने के बाद इसे यहाँ से कट कर देना है।
ये देखिए इस तरीके से भी आप देखिए इसको यहाँ से स्टिच कर सकते हैं, या फिर आप इस तरीके से एक के ऊपर एक रखते हुए तिरछा इस तरीके से सिलाई लगा देंगे, जिससे कि हमारी चोली की यहाँ पे शेप आ जाएगी बहुत अच्छे से। अब देखिए हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा धागों को कट करके जो हमारा ये जो घेरा है ना, चोली हमारी बिल्कुल बन के रेडी हो गई है। आप इसको इसमें सेंटर पॉइंट निकाल के ना बिल्कुल जो घेरे का है इस तरीके से रख के और हमें इसे सिंपली जहाँ से हमने नेफे की सिलाई लगाई है उसके ऊपर से ही हमें यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। तो देखिए हमने यहाँ पे इस तरीके से सेंटर में रख लिया चोली के पीस को और ये हम यहाँ पे सीधे सीधे सिलाई लगाएंगे। एक बार पहले किनारे से लॉक करेंगे, लॉक करने के बाद ऐसे सिलाई लगा के और एक्स्ट्रा जो हमारे धागे हैं फ्रेंड्स उन्हें हमें कट करके निकाल देना है। और हमारा ड्रेस बिल्कुल बनके यहाँ पे रेडी हो चुका है। देखिए अब यहाँ पे देखिए हम पगड़ी बनाने के लिए साढ़े दस इंच का मैं लंबा फैब्रिक ले रही हूँ और इसकी चौड़ाई यहाँ पे मैंने तीन इंच की ली है। सबसे पहले हमें कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करना है और सीधे सीधे सिलाई लगानी है। तो देखिए हमने यहाँ पे ये सिलाई इस तरीके से लगा दी है। और ये देखिए मैंने दूसरा जो कलर का हमारा फैब्रिक था उसको मैंने ढाई इंच का चौड़ा ले लिया है और इसको भी हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद दूसरे कपड़े के ऊपर सेम इस तरीके से रख के जहाँ से हमने सिलाई है वहीं से हमें एक और सिलाई लगा के दोनों पीसेस को यहाँ पे अटैच कर देना है। ये देखिए हमारे यहाँ पे इतना काम आ गया, कुछ इस तरीके से हमारी ये पट्टी खुल के आ जाएगी। अब हमें क्या करना है, ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करना है जिससे कि जो हमारा जो सिलाई का जो कपड़ा था ना फ्रेंड्स वो अंदर दब जाएगा और हमारी पट्टी की फिनिशिंग बहुत अच्छे से हो जाएगी। इस तरीके से रखते हुए हमें इसको पूरा स्टिच कर देना है। तो ये देखिए हमारे यहाँ पे लगभग इतना काम हो गया है। अब मैं यहाँ पे बस एक लेयर गोटा पट्टी जो होती है ना हमारी टिश्यू रिबन होता है या तो आप उसको इस तरीके से किनारे को लॉक कर दीजिए। इससे जो है हमारी जो पगड़ी का लुक है ना फ्रेंड्स बहुत ही खूबसूरत आ जाएगा। ये देखिए अगर आप ये गोटा पट्टी ना लगाना चाहें तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। अब देखिए इस तरीके से हमें इसे सिंपली फोल्ड करना है और ये इस तरीके से सुई धागे से हमें यहाँ पे स्टिच कर देना है। हमारे यहाँ पे पगड़ी बिल्कुल बन के रेडी हो जाएगी। तो चलिए सुई धागे से मैं यहाँ पे स्टिच कर रही हूँ, आप चाहें तो सिलाई से मशीन से भी लगा सकते हैं, लेकिन सुई धागे से ज़्यादा अच्छे से फिनिशिंग आती है फ्रेंड्स। तो मैं इसी तरीके से यहाँ पे पट्टी को जो हमारी पगड़ी है इसको स्टिच कर दे रही हूँ। ये देखिए हमारे यहाँ पे इस तरीके से स्टिच हो जाएगा।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी पगड़ी बिल्कुल बन के रेडी हो गई है और ड्रेस भी हमारी बिल्कुल बन के रेडी हो गई है। चलिए हम इसे कान्हा जी को पहना के दिखा देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे सात नंबर के कान्हा जी हैं। सिंपली हमें देखिए चोली इस तरीके से कान्हा जी को पहनानी है और घेरा हमें बैक साइड में लेके जाना है। इस तरीके से बहुत ही आराम से हमें कान्हा जी को ड्रेस पहनानी है। पट्टी हमने पीछे ले जाके क्रॉस करनी है और यहाँ से जो हमारी डोरी है इसे सिंपली हमें नॉट लगा देना है। और हमारे कान्हा जी की देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रही है। ये नवरात्रि स्पेशल ड्रेस है हमारी। आप नवरात्रि में इस तरीके की ड्रेस कान्हा जी को पहना सकते हैं। ये जो चंदेरी वाला लुक होता है नवरात्रि में बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स, और काफ़ी कलरफुल भी ड्रेस हमारी बन जाती है इससे, और इसका जो लुक होता है ना अलग ही उसका लुक आ जाता है। तो इस तरीके से हमें कान्हा जी को देखिए ड्रेस पहना देनी है अपनी, और बहुत ही सुंदर हमारा कान्हा जी के लिए ड्रेस बन चुकी है। और देखिए इसका लुक बहुत ही खूबसूरत भी आ रहा है फ्रेंड्स। और ये देखिए हमने जो पगड़ी बनाई है कान्हा जी को बिल्कुल फिट आ रही है। जब भी आपको पगड़ी बनानी हो कान्हा जी की सर पे, आप एक बार पहना के देख सकते हो, उसके बाद स्टिच कीजिए। तो देखिए हमारा यहाँ पे ड्रेस पहन लिए कान्हा जी ने। फाइनल लुक हमारा ड्रेस का कान्हा जी का देखिए इस तरीके से आ रहा है। कितना खूबसूरत हमारे कान्हा जी की ड्रेस का लुक आ रहा है। आशा करती हूँ आपको फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये ड्रेस अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना फ्रेंड्स ना भूलें और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।